Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपसे एक बहुत ही डिलीशियस, टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत टेस्टी होता है। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें हमने डाल दिया है एक कप सूजी और इसमें डालेंगे आधा कप दही। सूजी दही का एक थिक बैटर हमें बनाना है। सूजी दही थोड़ा सा इस तरह से पहले मिला लेंगे और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका एक बैटर तैयार करेंगे। हमने थोड़ा थोड़ा पानी इसलिए डाला है, एक संग नहीं डाल दिया है ताकि लम्स ना पड़े इसमें और बैटर हमारा थोड़ा थिक बने, हमें पतला बैटर नहीं बनाना है। देखिए बैटर हमारा बन गया है तो इसे हम 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं और आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें डाल देंगे चार पाँच हरी मिर्च और डाल देंगे एक कप, एक कटोरी मटर। मटर फ्रोजन भी ले सकते हैं, ये फ्रेश मटर है। और इसमें डाल देंगे एक बंच धनिया की पत्ती और एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप बाज़ार का पेस्ट भी ले सकते हैं, ये घर का बना पेस्ट है। और इसे हम एकदम स्मूथ पीस लेंगे और इस बैटर में इसे हम मिला देंगे, मिला देते हैं और इसे अच्छी तरह से बैटर में इस तरह से मिक्स कर देंगे। और इसमें डालेंगे हम नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसके अलावा इसमें हम कोई मसालों का यूज़ नहीं करेंगे। इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसके बाद डाल देंगे एक पाउच इनो। इनो डाल करके हम इसे थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये इनो एक्टिवेट हो जाए। और ये ब्रेकफास्ट हम ग्लास में बनाएंगे तो ग्लास को हमने पहले से ग्रीस करके रखा हुआ है। बैटर हमारा रेडी है तो ब्रेकफास्ट बनाना शुरू करते हैं। ग्लास में पहले थोड़ा सा हम बैटर डालेंगे और इसके बाद हम एक पनीर का टुकड़ा इस तरह से हमने लंबा कट करके रखा हुआ था उसे डाल देंगे और उसके ऊपर से फिर से हम बैटर डाल देंगे। ग्लास को हमें तीन भाग ही भरना है, पूरा नहीं भरना है ताकि नाश्ता हमारा फूल करके ऊपर बाहर ना निकल जाए। और इसे हम कुकर में बना रहे हैं तो कुकर में पानी डाल करके थोड़ा सा गर्म कर लिया है और ग्लास को इस तरह से सेट कर देंगे और इसके ढक्कन हम बंद कर देंगे और इसका हम सीटी निकाल देंगे इस तरह से। और 10 मिनट के लिए इसे हम कुक होने देंगे। 10 मिनट हो चुका है तो चलिए चेक करते हैं कि हमारा नाश्ता बना है कि नहीं। चेक करके देख लेते हैं। छुरी में थोड़ा सा चपक रहा है, इसका मतलब थोड़ा सा और कुक होना बाकी है। फिर से इसे हम पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे। ये पाँच मिनट हो चुका है तो चेक करते हैं। हमारा नाश्ता बन करके रेडी है। देखिए एकदम ऊपर तक फूल गया है, इसका मतलब ये अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो इसे हम निकाल करके ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये नाश्ता बहुत टेस्टी बनता है और बड़े बच्चों सभी को बहुत पसंद आता है और हेल्दी भी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। चलिए ग्लास को निकाल करके हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
सभी ग्लास को निकाल लेंगे। ठंडा हो चुका है तो इसे हम किनारी थोड़ा सा छुरी की सहायता से थोड़ा सा हम निकाल देंगे। देखिए इस तरह से, ताकि निकलने में आसानी हो जाए। देखिए, और ऊपर से थोड़ा सा हम टैप कर देंगे तो अच्छी तरह से ये निकल जाता है, कोई असुविधा नहीं होता है निकालने में। सभी ग्लास से हमने निकाल लिया है और इसे कट कर लेते हैं। सावधानी से कट करना है, धीरे से, नहीं तो ये टूट जाएगा। बहुत ही फ्लफी बना है और बहुत ही टेस्टी। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं और इसे थोड़ा सा सेक भी सकते हैं पैन पर और इसे एक वीक तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। जब खाने का मन हो चार पीस निकालिए और सेक लीजिए। देखिए, पैन को हमने हीट करके उसमें डाल दिया थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च। ये हमने कलर के लिए डाला है, ये तीखा नहीं होता है। आप न खाते हो तो इसे अवॉइड कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। और इसे सभी नाश्ता को डाल करके देखिए इस तरह से हम सेक लेंगे। ये बहुत ही हेल्दी और झटपट बनने वाला नाश्ता है, खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें और मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।